पत्र जारी हो चुका है। तो हम देखते हैं जो राजस्थान फॉरेस्टर भर्ती है, वन विभाग की ये भर्ती है, ठीक है। दो साल पहले ये वैकेंसी निकली थी एंड कोविड के बाद एंड काफ़ी वजह से इसके फॉर्म भी रीओपन हुए थे। तो इसमें जो अभ्यर्थियों की संख्या भी ज़्यादा है। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि आप अपना एडमिट कार्ड प्रवेश पत्र कैसे निकाल सकते हैं। दो स्टेप है, एक तो आप जो ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से भी निकाल सकते हैं और एक है आपका एसएसओ आईडी के माध्यम से, ठीक है। तो हम आपको यहाँ पे एसएसओ आईडी वाली प्रोसेस बता रहे हैं एंड ऑफिशियल वेबसाइट से भी निकाल सकते हैं और आप हमारी वेबसाइट है Techno Rajasthan डॉट कॉम, ठीक है। Techno Rajasthan डॉट कॉम से भी आप अपना एडमिट कार्ड निकाल सकते हैं। वहाँ पर आपको दोनों प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप मिल जाएगी, ठीक है। तो गूगल के अंदर आप Techno Rajasthan सर्च करके भी अपना एडमिट कार्ड निकाल सकते हैं। और S S O I D पर निकालने के लिए आपको सिंपल सा अपना S S O I D जो एस एस ओ पोर्टल रहता है उसके अंदर जाना है। वेबसाइट है S S O dot Rajasthan dot G O V dot in. इसके अंदर आपको साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके जो भी आपके I D password है, S S O I D और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेना है। जैसे आप लॉगिन करेंगे आपके पास जो एस एस ओ I D का डैशबोर्ड वाला ऑप्शन आ जाएगा एंड इसके अंदर जो भी आपकी रिसेंट ऐप है या फिर अदर ऐप्स है वो खुल जाएगी, ठीक है। तो जो आपको एडमिट कार्ड निकालने के लिए आपको जो रिक्रूटमेंट वाली ऐप है उसमें जाना होगा, रिक्रूटमेंट पोर्टल वाली, ठीक है। दो रिक्रूटमेंट वाला इसमें ऐप आता है तो इसमें आपको रिक्रूटमेंट पोर्टल में जाना है एंड आपने जिस भी वैकेंसी का फॉर्म भर रखा है वो आपको यहाँ पे डिटेल आ जाएगी और आपको यहाँ पर एक गेट एडमिट कार्ड का ऑप्शन भी नीचे मिल जाएगा, ठीक है। गेट एडमिट कार्ड के ऑप्शन से भी आप निकाल सकते हैं अपना एडमिट कार्ड, ठीक है दोस्तों। तो जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं, आपको यहाँ पे थोड़ा जो गेट एडमिट कार्ड का ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है गेट एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पर भी एंड जिस भी वैकेंसी का आपने फॉर्म भर रखा है जिसके एडमिट कार्ड आ रखा है वो आप यहाँ से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ पे मेंशन हो रखा है जो direct recruitment 2022 forest and forest guard, ठीक है। तो फॉरेस्ट गार्ड वाले जो एडमिट कार्ड है जो आपके 4 नवंबर को जारी होंगे एंड जो फॉरेस्टर वाला है वनपाल भर्ती के उसके प्रवेश पत्र आ चुका है। सिंपल से आपको गेट एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है और आपके पास आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो एडमिट कार्ड आ चुका है एंड जो भी दिशा निर्देश यहाँ पे दे रखा है वो आप सभी पढ़ लीजिए, कहाँ पर आपका सेंटर आया है सब कुछ यहाँ पे मेंशन हो रखा है, ठीक है। तो आपका एग्जाम है छः तारीख को आपका एग्जाम रहेगा, छः नवंबर 2022 के दिन। टाइमिंग है आपका ढाई से साढ़े चार बजे और आपका जो रिपोर्टिंग टाइम है दो बजे से स्टार्ट हो, जो तीस, तीस मिनट पहले आपको जो टाइम मिलेगा एंट्री लेने का। अगर तीस मिनट बाद आप जाते हैं, दो बजे बाद एंट्री बंद हो जाएगी, तो आपको पहले जाना होगा एंड डेढ़ घंटे पहले आपको जो एग्ज़ाम सेंटर पर रिपोर्ट रिपोर्टिंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। एंड परीक्षा प्रारंभ होने के निर्धारित समय से ठीक तीस मिनट पूर्व तक ही जो आपकी एंट्री रहेगी, ठीक है। दो बजे बाद एंट्री बंद कर दी जाएगी और आपको जो आपकी फ़ोटो साथ में लेकर जानी है दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर बाई दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर की जो नवीनतम रंगीन फ़ोटो आपको लेकर जानी है। एंड साथ ही में आपको जो ओरिजिनल आईडी कार्ड है जिसमें Aadhaar card, PAN card, passport, driving licence या फिर कोई भी गवर्नमेंट अप्रूव्ड मान्यता प्राप्त आईडी कार्ड है वो आपको लेकर जाना है। फोटोकॉपी यहाँ पे वैलिड नहीं होगी, ठीक है। फोटोकॉपी वैलिड नहीं होगी, आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स ही लेकर जाना है, ठीक है। तो आप सभी ये दिशा निर्देश पढ़ लीजिएगा, ठीक है। एडमिट कार्ड जारी हो चुका है और कमेंट करके ज़रूर बताएगा कि आपका सेंटर कहाँ पर आया है। और जैसे ही वनपाल जो वन रक्षक भर्ती है उसके प्रवेश पत्र आएंगे हम आपको बता देंगे। तो आप सभी अपने एडमिट कार्ड निकाल लीजिएगा, वनपाल के एडमिट कार्ड आ चुका है, ठीक है। तो आप सभी को ऑल the best जिनका भी एग्जाम है छः तारीख को, और हमारी तरफ से शुभकामनाएं। Thank you so much.